गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Dr. Bhanu Pratap अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों के लिए बीच लेकर आया हूं। ये इस बात की जानकारी आज सभी को होनी चाहिए, क्योंकि कहा जाता है जानकारी ही बचाव है। अगर हम किसी भी चीज़ की जानकारी के बारे में अच्छी से बचाव करेंगे तो हम लोग को बहुत ही उसका अच्छा रिजल्ट होगा। कहा गया है prevention is better than cure, बचाव ही सुरक्षा है। आज मैं बात करने जा रहा हूं इस मौसम में होने वाले एक आम जनरल देखा जो जाता है फीवर के बारे में, उसका नाम है dengue fever. Dengue fever को हम लोग बोन break Fever भी कहते हैं, क्योंकि इसमें बोन में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, असहनीय दर्द होता है। इसे डेंगू शॉक सिंड्रोम भी कहा जाता है, क्योंकि डेंगू जब आदमी को बुखार होता है इसमें इसके बहुत सारे लक्षण इस बुखार में दिखाई पड़ते हैं, इसीलिए इसको डेंगू शॉक सिंड्रोम कहते हैं, क्योंकि इससे पेशेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और इसको hemorrhagic Fever भी कहते हैं, क्योंकि इसके फीवर में इसके जो एक समय होने के बाद इसमें क्या होता है, इसमें हेमरेज होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि एक बहुत ही सीरियस डेंजरस लक्षण है, कंडीशन है। तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ dengue Fever के बारे में। डेंगू क्या है? डेंगू एक बहुत ही डेंजरस फीवर है। फीवर में देखा जाए सबसे बहुत ही इसका प्रभाव बहुत ख़राब होता है। ये एक वायरल इन्फेक्शन है। किसके कारण होता है? ये dengue virus के कारण होता है। dengue virus कैसे फैलता है? dengue virus जो है एडिस एजिप्टी मॉस्किटो के नाम काटने के कारण फैलता है। ये एडिस एजिप्टी मॉस्किटो जब ये आदमी को ये बाइट करता है, किसी भी पर्सन को बाइट करता है, तो इसका असर क्या होता है? डायरेक्ट इसका वेसल्स के थ्रू ये बोन मेरो पर इसका करता असर करता है और ये बोन मेरो को नुकसान पहुंचाता है, जिससे क्या होता है, इससे हमारा इम्यूनिटी भी बहुत प्रभावित होता है और हम बहुत सारे लक्षणों से प्रभावित हो जाते हैं। आइए हम जानते हैं कि हम डेंगू बुखार से किस तरह बच सकते हैं, क्या करें कि क्या ना करें। सबसे पहले ये आपको ये बात जानना चाहिए कि डेंगू जो बुखार है ये साफ पानी में पनपने वाला मच्छर है, जो गंगा के किनारे हैं, नदी के किनारे हैं, उसके सटे जो एरिए रहते हैं, जो शहर रहते हैं, उसमें ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। क्या करना चाहिए? डेंगू मच्छर से बचाव के लिए हमें अपने आसपास का वातावरण, आसपास का परिवेश, सराउंडिंग हमको साफ सुथरा रखना चाहिए। पानी का वैसा जिसमें जमाव हो, जैसे फूलदानी और कहीं अगर किसी चीज़ में पानी का जमाव हो तो उससे हमको इसको निष्कासित करना चाहिए। डेंगू का बुखार को हम पानी का जो टंकी होता है उसको अच्छी तरह से ढक के रखना चाहिए। आसपास की सफाई करनी चाहिए। जब भी हम लोग सोएं या दिन में या रात में तो मच्छरदानी में सोएं, बिना मच्छरदानी के नहीं सोना चाहिए। क्योंकि आजकल का जो युग है, बहुत से व्यक्ति कहते हैं कि मुझे मच्छरदानी में सोना अच्छा नहीं लगता है, वो मॉस्किटो कॉइल वगैरह जला लेते हैं, जिससे क्या होता है उसका इफेक्ट होने के बाद जब वो जलना समाप्त हो जाता है, जब वो समाप्त हो जाता है उसका टाइम, तो मच्छर बाइट कर लेते हैं। इस तो हम लोगों को चाहिए क्या मच्छरदानी लगा के सोए। इससे हम लोग ना अपने को सुरक्षित रखें बल्कि अपने आसपास की भी सुरक्षित रखेंगे। क्योंकि अगर आप सोए हुए हैं आपको मालूम नहीं होता है कि आपके आसपास क्या हो रहा है, कौन सा आ, कीड़ा आपको काट लेगा, इसका कोई कहना नहीं है। इसीलिए अपने को सेफ करके सोएं तो मच्छरदानी का प्रयोग करें। एडिस मॉस्किटो हम लोगों को हमेशा दिन में ही काटते हैं, इसीलिए अपने पूरे शरीर को हम लोग जो इस एरिया से ग्रसित हैं, जहाँ के आसपास ये बीमारी हो रहा है, अपने शरीर को क्या करें, कवर करके रखें, खुला नहीं रखें। मच्छरों से बचाव करना चाहिए। हमें अपने आसपास जो खिड़की है उनका भी उस पर जाली लगा देना चाहिए ताकि मॉस्किटो अंदर हमारे घर के अंदर नहीं आ सके। आसपास का हाइजीन मेंटेन रखना चाहिए, स्वच्छ वातावरण रहना चाहिए। इससे क्या होगा, स्वच्छता में ही स्वास्थ्य ठीक रहेगा। हम लोग अपने आसपास की जगह को स्वास्थ्य रख, स्वच्छ रखेंगे तो हम लोग का भी शरीर स्वस्थ रहेगा। क्या नहीं करना चाहिए, हम लोग को अपने घर के आसपास आने वाले छत में अगर टायर हैं या बर्तन है या फूलदानी है, अगर किसी तरह का पानी उसमें जमा हुआ है, कूलर है, बाल्टी है, वो तो उस ट्रे में पानी को जमा नहीं होने दें। टूटे फूटे बर्तनों को घर में नहीं प्रयोग करें, बोतलों को सबको इसको बाहर कर दें, जिससे क्योंकि अगर उसमें पानी जमा रहेगा तो उसमें क्या होगा, एडिस मॉस्किटो मच्छर पनपने लगेंगे और जो घर के आसपास जगह हैं उनको वो बाइट कर सकते हैं। बिना मच्छरदानी के आप लोगों को नहीं सोना चाहिए। बुखार आने पर आप लोग को अनदेखा नहीं करें, तुरंत अपने चिकित्सक से या अपने नज़दीकी हॉस्पिटल में जा कर के आप लोग कंसल्ट करें। बगैर जाली लगे खिड़की को जो बाहर हैं, जहाँ से मच्छर प्रवेश आ सकता है, उसको जो क्या करें, उसको बंद करके रखें। अगर आपके आसपास पानी वानी वाला जगह है तो वहाँ पर जा कर के उसका कुछ उस तरह से आप लोग छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि मच्छर हम लोगों के आसपास नहीं पनप सके।
अब मैं बात करता हूँ, अगर ये डेंगू बुखार हो जाता है तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वह मैंने आप लोगों को बताया। ये डेंगू होता है, ये वायरल बीमारी, वायरल डिजीज है, मच्छर के काटने से होता है, एडिस एजिप्टी के मच्छर के काटने से होता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड आठ से दस दिन का होता है। अगर हम लक्षण की बात की जाए तो जब जब मच्छर हम लोग को काटता है हम लोग को क्या होगा, तेज बुखार होता है, बहुत ज़्यादा सिर दर्द होगा, आपको मांस में जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द होगा, आँख के पीछे दर्द होता है, थकान महसूस होता है, नोजिया वोमिटिंग हो जाता है, मन करता है उल्टी होने का, मन अच्छा अच्छा नहीं लगेगा। और जब इसका दिन होते जाता है ज़्यादा दिन, तो ये क्या करते हैं, स्किन पे लाल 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 करके दाने दिखाई देने लगते हैं। इसमें हमारा सेंस ऑर्गन का फंक्शन क्या होता है, डिक्रीज कर जाएगा। ये खा इनका जो दर्द होता है dengue Fever का, ये खासकर हम लोगों के लॉन्ग बोन और जॉइंट में होता है। इसमें हम लोगों की भूख की कमी हो जाएगी। और जब इनका ज़्यादा इफेक्ट हो जाता है बॉडी पे तो क्या होता है, इनसे हेमरेज स्टार्ट हो जाता है, स्किन से या मसूड़े से या नाक से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाता है, जो कि बहुत सीरियस कंडीशन है। इस तरह के लक्षण हो तो आप तुरंत ही, अगर आपको बुखार आए, जोड़ों में दर्द हो, अगर लग रहा है आपको कि हमें जॉइंट पेन में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, सिर दर्द हो रहा है, तो आप तुरंत ही जा कर के अपने हॉस्पिटल में जाएं, चिकित्सक से परामर्श लें और तुरंत दिखाएं, क्योंकि ये एक बहुत सीरियस कंडीशन है। इसमें क्या होता है, हमारा बीपी जो है धीरे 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 क्या होता है, फॉल हो जाता है, हार्ट बीट डिक्रीज हो जाता है, ये एक बहुत सीरियस कंडीशन हो जाता है। और इसकी अगर हम लोग रोकथाम की बात करें तो होम्योपैथिक में एक मेडिसिन आती है यूपेटेरियम परपोरियम थर्टी। इसको अगर आप ले लेते हैं, अगर जिस दो महीना एक महीना जिस तरह का वहाँ के माहौल है, जिस तरह का वहाँ का इन्फेक्शन रेट फैल रहा है, यूपेटोरियम परपोरियम थर्टी आपको चार ग्लोबुल्स सियाने खाने हैं। एडल्ट जो हैं बीस वर्ष से ऊपर, अठारह वर्ष से ऊपर उस या सोलह वर्ष से ऊपर जो भी हैं वो चार गोली खाएं रोज़ सवेरे खाली पेट में। और जो बच्चे हैं बारह वर्ष से आठ वर्ष दस वर्ष से नीचे का, वो दो गोली सुबह खाएं। आप ये होम्योपैथिक मेडिसिन ले करके ये डेंगू होने वाले बुखार को बचा सकते हैं। और जो मैंने बातें कही आप लोग ये करें तो आसपास के वातावरण स्वच्छ रखें, स्वच्छ रखें, स्वस्थ रखें, पानी को जमा नहीं होने दें, मच्छरदानी का प्रयोग करें, तो आपको क्या होगा, आप इस बुखार से निजात पा सकते हैं। बुखार होने से अच्छा है कि बुखार हमें हो नहीं हो, हमें इस चीज़ का उपाय करना चाहिए। ये अगर आपको ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो या लक्षण हो तो तुरंत जा कर के आपको हॉस्पिटल में जा कर के या किसी भी डॉक्टर के पास जाके आपको परामर्श लेना चाहिए, इसका टेस्ट कराना चाहिए। और टेस्ट करा के अगर आपको कंफर्म हो जाए डेंगू हो तो इस कंडीशन में आपको हॉस्पिटल में रहने की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें आपको कंटिन्यू सलाइन दिया जाएगा, बॉडी में लिक्विड डाइट ज़रूरी है, आपका जो है वहाँ पर अच्छा से केयर होगा हॉस्पिटल में। और अगर हम लोग इसके मैनेजमेंट की बात करें तो इसमें हॉस्पिटल मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। जब आपको बुखार हो गया हो, आपको अगर कंफर्म पता चला गया डेंगू है तो कुछ दिन आप लोग हॉस्पिटल में रहें। हॉस्पिटल सरकारें इनकी व्यवस्था करती है, सारे हॉस्पिटल में इनका व्यवस्था रहता है। आप वहाँ जाके या अपना कहीं भी जा कर के चिकित्सकीय परामर्श ज़रूर ले लें, टेस्ट ज़रूर करवा लें। क्योंकि होता क्या है, इसका जब बोन मेरो पर असर करता है तो ये हमारे प्लेटलेट्स काउंट को धीरे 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 क्या होता है, डिक्रीज करते जाता है। फीवर हाई होते जा हो जाता है, सिर दर्द हो जाता है, बीपी फॉल करने लगता है, हार्ट रेट भी डिक्रीज हो जाता है, हमारे शरीर में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस का कमी हो जाता है। इसमें क्या करता है, इसमें बहुत सारे चीज़ों का देख रेख करना ज़रूरी है, क्योंकि ये एक सिंड्रोम है, इसका इफेक्ट हमारे बॉडी के बहुत सारे ऑर्गन्स पे पड़ते हैं। अगर इसके हम लोग कंट्रोल कंट्रोल और मैनेजमेंट की बात करें जाएँ तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, मॉस्किटो से कंट्रोल करना चाहिए, उसके रोकथाम के लिए उपाय करना चाहिए, vitamin B and C diet का यूज करना चाहिए, इलेक्ट्रिकल पाउडर का इसका यूज करना चाहिए। आईवी इन्फ्यूजन हो तो आप तो ये हॉस्पिटल में होगा, आपको वहाँ पर आपको डॉक्टर सजेस्ट करेंगे कैसा आपका कंडीशन है। प्रॉपर डाइट लेना चाहिए, लिक्विड डाइट लेना चाहिए। टेस्ट की बात करें अगर हम लोग तो इसमें N S one, I G G, I G M test करवाया जाता है, सी बी सी करवाया जाता है और C X R chest x-ray भी करवाया जाता है। लीवर की कंडीशन को देखने के लिए लीवर फंक्शन टेस्ट करवाया जाता है, रीनल को देखने के लिए रीनल फंक्शन टेस्ट करवाया जाता है, हार्ट की कंडीशन को देखने के लिए ई सी जी करवाया जाता है। ये टेस्ट आपको डिपेंड करता है कि आपका कंडीशन कैसा है और कैसे आपके डॉक्टर उसको करवा रहे हैं। तो आज मैंने आपको बात कहा डेंगू के बारे में, डेंगू के कुछ लक्षण बारे, जो कि मेन इसका लक्षण है फीवर हो जाता है, हाई फीवर हो जाएगा और इसका मांसपेशियों में दर्द होता है, बोन में दर्द होता है, स्पेशली लॉन्ग बोन, आँख के पीछे दर्द होगा और नजिया वोमिटिंग टेंडेंसी, धीरे धीरे आपको क्या ये हेमरेज होने का कंडीशन आ जाता है। ये एक सीरियस कंडीशन है, इसमें हॉस्पिटल का रिक्वायर्ड बहुत ज़रूरी है। हम लोग ट्रीटमेंट की बात करें तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं, इसको चूँकि जब ये इनका जब इफेक्ट हमारे बोन मेरो पर होता है तो हमारे क्या होता है, इम्यूनिटी क्या वीक हो जाती है, जिससे हमारे शरीर में इसका काफ़ी दुष्प्रभाव देखने का करता है। ये जो हमारे एक्शन है, ये जो हमारे इनके वायरस हैं, ये अफेक्ट करते हैं बोन मेरो से, वहाँ से ये अपना इन्फेक्शन पैदा कर करके सीवियर पेन बॉडी में पैदा करता है। कुछ दिन के बाद छः से बारह घंटे के बाद आप देखिएगा कि फीवर और हेडेक हो गया। उसके बाद जो है क्या होता है, प्लेटलेट्स काउंट धीरे धीरे डिक्रीज कर जाता है। इसमें हम लोग उसके बाद धीरे धीरे रैशेज जिसमें होने लगते हैं, रेडिश ब्लैकिश पर पूरा, उसके बाद ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाता है और बीपी इसका फॉल कर जाता है, हार्ट रेट इनका डिक्रीज कर जाता है। ये बहुत ही, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ये बहुत ही गंभीर बीमारी है। इसकी रोकथाम आपकी हमारी सब लोगों की जिम्मेदारी है। इसकी बचाव करें, इससे कैसे होता है नहीं होता है इसकी जानकारी ज़रूर रखें। अपने घर परिवार में सभी बाल बच्चों को इस परिवार इनकी जानकारी देनी आवश्यकता है। ये आप भारत के नागरिक होने के कारण आपका भी ये एक जिम्मेदारी बनता है। सरकार तो इसकी तरफ से जो बहुत सारे प्रचार प्रसार इसके बारे में करवाते रहते हैं, तो आपका भी प्रचार, आपका भी फर्ज बनता है कि आप अपने नागरिक होने के कारण डेंगू क्या है अपने बच्चों को अपने परिवार में इस बात की जानकारी दें। ये आपका फर्ज बनता है कि देखें कहीं पानी जमा हो तो उसको किसी तरह से निष्कासित हो, वहाँ की जो उसका मॉस्किटो से बचने के लिए जो स्प्रे आता है उसका यूज करें, साफ सफाई रखें, अपना वातावरण शुद्ध रखें, आसपास भी देखें, क्योंकि आप स्वस्थ हैं तो आपका परिवार स्वस्थ है, आपका परिवार स्वस्थ है तो आपका समाज स्वस्थ होगा। इसीलिए आप स्वस्थ तो भारत स्वस्थ। और अगर होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करें तो होम्योपैथिक में बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आप इसकी ट्रीटमेंट शुरुआत कंडीशन में अगर होम्योपैथिक फिजिशियन के पास जा कर के करवाते हैं, इसका सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट किया जाता है, बहुत अच्छी अच्छी दवाई हैं, बहुत जल्दी आसानी से ये ठीक हो जाता है। क्योंकि अगर शुरुआत में आप इसको कंट्रोल कर लेंगे, आगे चल कर इसका कोई दिक्कत होने का संभावना नहीं रहता है। ये डेंगू के बारे में मैंने कुछ बातें वाले आप लोगों के बारे में आप लोगों के बीच कही। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके बताएं। किसी भी तरह की बात की जानकारी हो लेनी हो आपको, अगर कुछ पूछना चाहते हैं हमारे कमेंट में जा कर के पूछ सकते हैं। आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि हम लोगों के पास आसपास जो डेंगू का बुखार होता है उससे लोग इसके बारे में सजग हो सके। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तथा बेल बटन ऑन करें ताकि जब भी मैं हेल्थ रिलेटेड आपकी वीडियो बनाऊं तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिले। थैंक यू, धन्यवाद।